हेलो व्यूवर्स, Rasoi Ka Anand चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए Veg Galouti Kabab की रेसिपी लेके आई हूँ। ये खाने में बिल्कुल नॉनवेज का फ्लेवर देता है। इसके लिए मैंने एक कप राजमा को छः घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। आप इसको ओवरनाइट भी सोक करके रख सकते हैं। अब जिस पानी में मैंने भिगोया था वो निकाल दिया है और कुकर में मैं राजमा को डालूँगी। आधा चम्मच नमक डाला है और एक कप राजमा थे तो मैं इसमें दो कप पानी डाल रही हूँ। राजमा से डबल पानी डालना है और इसमें मैं एक स्टीम आने के बाद छः मिनट के लिए लो फ्लेम पर रखूँगी कुकर को और इसकी विसल अपने आप रिलीज़ होना देंगे, तब तक वेट करेंगे। तब तक मैं 250 ग्राम kathal ले लूँगी। Kathal इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर देता है राजमा के साथ। इसको मैं छील लूँगी, इसको भी मैं कुकर में डालूँगी और डेढ़ ग्लास पानी में इसको डाल के आधा चम्मच नमक डाला है, आधा चम्मच काली मिर्ची का पाउडर डाला है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और कुछ जूलियन अदरक के डालूँगी जिससे कि ये एक फ्लेवरफुल पानी बन जाए और हमारे kathal के अंदर सारे फ्लेवर्स आ जाएं। इस कुकर में मैं सिर्फ एक विसल लगवाऊंगी और गैस बंद कर देंगे और इसकी विसल अपने आप रिलीज़ होने देंगे। अब मैं एक खुशबूदार मसाला सूखा बनाऊंगी। इसके लिए एक चम्मच जीरा लिया है, आधा चम्मच सौंफ, वन थर्ड कप rose petal ली है ड्राई, एक चम्मच काली मिर्ची, आधा जाय आधा फूल जावित्री का, चार छोटी इलायची, चार काजू ले रही हूँ, एक मोटी इलायची ली है, पांच लौंग लिए हैं मैंने और डेढ़ चम्मच तरबूज के बीज लिए हैं। इन सबको मैं मिक्सी के जार में डालकर ग्राइंड कर लूँगी। व्यूवर्स, अगर मेरी रेसिपीज़ आपको अच्छी लगती हैं तो please like, share और subscribe करिए। ये बहुत खुशबूदार मसाला बनके तैयार होगा जो हमारे galouti kabab में खुशबू के साथ-साथ फ्लेवर्स भी बहुत अच्छे आएंगे इन सब चीज़ों के। रोज़ Patel's को मैंने वॉश करके घर में ही ओवरनाइट इसको एक कपड़े पे सुखा दिया था और इसको अब हम बारीक पीस लेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसको जैसे ही मिक्सी खोली है बहुत अच्छी खुशबू इसके अंदर से आ रही है। अब मैं एक फूड प्रोसेसर लूँगी मैंने राजमा को ठंडा कर लिया है और छन्नी में डालकर पूरा पानी निकाल के बिल्कुल ड्राई कर लिया है। इसी तरीके से मैंने kathal को भी ड्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं ये सॉफ्ट हो चुका है kathal भी। इसको भी मैं फूड प्रोसेसर में डालूँगी। एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने इस तरह से गोल्डन फ्राई कर लिया है, वो मैं इसके अंदर डालूँगी। और कुछ मसाले मैंने और लिए हैं जो इसके अंदर डाल के मैं पीस लूँगी। 1/3 कप भुना हुआ बेसन है, 1 चम्मच गार्लिक पाउडर है, 1 चम्मच जिंजर पाउडर है, लाल मिर्ची का पाउडर है, नमक है और आधा चम्मच आमचूर पाउडर लिया है, 2 हरी मिर्ची ली है, 1 मुट्ठी मैंने धनिया लिया है धो के, आधा नींबू का रस डालूँगी मैं, 1 मुट्ठी पुदीने के पत्ते, ये सब भी मैं फूड प्रोसेसर में डाल दूँगी और अच्छी तरह से एक बारीक पेस्ट इसका बना लेंगे। इसके अलावा मैं 1 चम्मच केवड़ा वाटर डाल रही हूँ और 1 चम्मच रोज़ वाटर डाल रही हूँ, जो इसके अंदर बहुत अच्छी खुशबू देगा। अगर आपके पास एक वाटर है तो आप वो भी डालिए, लेकिन इसमें डालिए ज़रूर। अब पीसने के बाद मैं इसमें 1 बड़ा चम्मच घी डाल रही हूँ और 1 बड़ा चम्मच घर की गाढ़ी एकदम ठंडी मलाई डाल रही हूँ, जो हमारे galouti kabab में एक स्मूथनेस और सॉफ्टनेस देंगे। इसको मैं अपने Mixture में बहुत अच्छी तरह से कंबाइन कर लूँगी। हाथ में हल्का सा घी लगा के मैं इस तरह से कबाब्स बना लूँगी, जैसा कि आप देख रहे हैं। आप बनाएँगे तो आप देखेंगे कि पूरा घर इतनी अच्छी खुशबू से महक जाएगा आपका घर, क्योंकि हमने ये इसके अंदर मसाले ही बहुत अच्छे डाले हैं, रोज़ Patel's डाले हैं, केवड़ा जल और गुलाब जल की खुशबू भी बहुत अच्छी आती है इसमें। इसको मैं तवे पर पकाऊँगी galouti kabab को, क्योंकि हमें इसे डीप फ्राई नहीं करना है। हमने कोई कॉर्नफ्लोर यूज़ नहीं किया, कोई ब्रेड क्रम्ब नहीं लगाए। तो 1 चम्मच देसी घी डाल के मैं तवे पर बिल्कुल स्लो आंच पर इसको अच्छी तरह से कलर आने तक मैं इसको सेकूँगी। एक बार पलटने के बाद मैं इसके अंदर 1 चम्मच देसी घी और डालूँगी। आप इसको ऑयल डाल के भी पका सकते हैं, लेकिन पकाना इसी तरह से है, चाहे आप तवे पे पकाएँ या पैन में पकाएँ, नॉन स्टिक पैन में, लेकिन डीप फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये बिल्कुल बिखर जाएँगे हमारे कबाब, क्योंकि ये इतने ज़्यादा सॉफ्ट हैं। देखिए कितने अच्छी तरीके से हमारे कबाब बनकर तैयार हो गए हैं। सिकने में इसको टाइम लगा है 7 से 8 मिनट। अब बाकी के भी मैं इस, इसी तरह से सेक लूँगी। टोटल हमारे 13 कबाब बनकर तैयार हुए हैं।
बाकी कबाब्स को भी इसी तरह से तवे पे मैं सेक लूँगी और इसको प्याज के लच्छे, धनिया और हरी मिर्ची के साथ मैंने गार्निश किया है और धनिया की चटनी के साथ इसे सर्व कर रही हूँ मैं। मैं इसे एक टेस्ट करके भी आपको बताती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल टच करते ही ये टूट रहे हैं, इतने ज़्यादा ये सॉफ्ट बने हैं। इसको मैं धनिया पुदीना की चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ और साथ में प्याज इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। इसे बनाइए और इसका।